और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो यहाँ पे देखिए सब्सक्राइब का बटन और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना प्राप्त होती रहे। Of course Yes Bank Limited आज इसने फिर से लो बनाया है 141 का और ज़बरदस्त गिरावट है करीब आठ परसेंट के आसपास। 15 मई 2019 चार बजे का जो इसका लास्ट क्लोजिंग प्राइस था 143 एक सौ तैंतालीस रुपये पैंसठ पैसे। तो फ्रेंड्स, मैं बहुत सारी चीज़ें नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने कई वीडियोस ऑलरेडी इस पे बना चुके हैं। इनके क्यू फोर के रिजल्ट्स भी आए तब भी बनाया था। लेकिन मेन रीज़न हम जो गेस करते हैं कि इस समय जो वर्तमान स्थिति है मार्केट की, शेयर बाज़ार की, ऐसे में हमें क्या करना चाहिए और क्यों ये गिर रहा है, थोड़ा सा इसके बारे में भी नज़र रखते हैं। क्योंकि जो लोग इसमें निवेश कर चुके हैं, जो लोग ऊपर के लेवल पे फंसे हुए हैं, या जो फ्रेश बायर्स हैं, या फिर जो होल्ड करके रखे हुए, क्या करना चाहिए ऐसे में। तो कुछ मोटा मोटी मैं आप लोगों को बात बताना चाहूँगा कि पहली चीज़ कि जो 1500 करोड़ का लॉस दिखाया गया था इस बैलेंस शीट पे इन्होंने अपने प्रॉफिट एंड लॉस में, इनके जो नए सीईओ एमडी हैं रवनीत गिल साहब, पहले राणा कपूर थे, तभी जब उनको बीच में निकालने के लिए आरबीआई की तरफ से प्रेशर पड़ा तो 404 के ऊपर से नीचे डाउन साइड बनाते हुए बनाते हुए बहुत उतार चढ़ाव उतार चढ़ाव चलता रहा। ट्रेडर्स भी करते रहे, बड़े बड़े दिग्गज ब्रोकर्स भी डाउनग्रेडिंग करते रहे। बड़े बड़े दिग्गज ब्रोकर्स क्या होते हैं कि रेटिंग दे देते हैं जिससे प्रीमियम इसका टूट जाता है। तो ये सब मार झेलते हुए पिछले एक साल से येस बैंक की आज स्थिति ऐसी हो गई है कि एक सौ बयालीस रुपये, एक सौ तैंतालीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। लेकिन जो समझने वाली बात है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों और मेजर कारण क्या है। ऑब्वियसली बैड लोन्स। तो बैड लोन्स में भी क्या होता है, कई चीज़ें जब एक साथ आपके पास, जब विपत्तियां आपके साथ आती हैं, जब बुरा समय आपके साथ आता है, चारों तरफ से आपको घेर लेती हैं, तो ऐसे में आपका टूटना लाजमी है। मेनली मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि देखिए कॉरपोरेट बैंकिंग से इसको जो साठ, इनको जो साठ परसेंट की जो इनका टॉप सेगमेंट में जो आय है, देखिए revenue dates as of March 2019, treasury से है इनको 27%, रिटेल बैंकिंग से ओनली केवल 12% के आसपास। आप बड़ी बैंक में देखिए, चाहे bandhan bank को भी देख लीजिए, तो 85% रिटेल बैंकिंग है, कॉर्पोरेट बैंकिंग नथिंग होगा। और HDFC भी जो टॉप की बैंक है प्राइवेट सेक्टर की, उसका भी रिटेल बैंकिंग ज़बरदस्त होगा, कॉर्पोरेट बैंकिंग। तो corporate banking, wholesale banking, retail banking, ये क्या है?
जैसे कि कॉरपोरेट बैंकिंग, होलसेल बैंकिंग क्या हो जाता है कि बड़े-बड़े कॉरपोरेट, बड़े-बड़े बिजनेस इंडस्ट्रीज़ को जो लोन्स दिए जाते हैं और वो कंपनीज अच्छा नहीं करती हैं और उन, उनका कारोबार अच्छा नहीं चलता, तो इनका पैसा फंस जाता है, डूब जाता है। जैसे जेट एयरवेज में भी इन्होंने पैसे डाल रखे थे, इन्होंने दे रखा था लोन वगैरह, तो बैड लोन्स जो होता है, तो जेट एयरवेज का आपको हाल पता ही है, नरेश गोयल साहब ने क्या किया और क्या हो गई कंपनी, डूब गई और बंद हो गई सर्विसेज अभी, तो इनका पैसा वहाँ पे डूब गया। तो जो प्रोविजंस इन्होंने लाया, जो बताया अपने बैलेंस शीट में कि भैया हमें इन लोन से, जो नए सीईओ साहब है, तो मुझे लगता है वो सुधार के लिए ही कर रहे हैं कि जो भी अभी तक हुआ बैड लोन्स वगैरह दिया गया उसको हम लोग इस financial balance profit and loss में दिखा देते हैं, जितना भी घाटा दिखाना था कि भैया अब हमको कोई उम्मीद नहीं है इन डेटर्स से कि ये मिल पाएगा, है ना, तो जो फ्यूचर का जो भी इनसे मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा तो हम अभी शो कर देते हैं। तो उन्होंने 1500 करोड़ का लॉस दिखाया इस क्यू फोर के रिजल्ट्स में 2019 में। जब उन्होंने ये दिखाया तो उसके बाद से फिर जो जहां ये दो सौ चौरासी अस्सी के आसपास ट्रेड कर रहा था, फिर 233 के आसपास फिर ये डाउन हुआ, और वहाँ पे जब इनका क्यू फोर के रिजल्ट्स आए तो 1500 करोड़ का लॉस आया, तो सीधे एक दिन में ही कम से कम इन्होंने जो है तीस परसेंट येस बैंक में गिरावट देखी गई थी, 270 पे आ गया, तो फिर धीरे धीरे आज जो है आपके सामने एक सौ बयालीस रुपये पे ये आ चुका है। तो अब धीरे धीरे, अब चूँकि लगातार कई पिछले एक डेढ़ हफ्ते से रोज़ जो है सेंसेक्स पे डेली गिरावट देखी जा रही है ड्यू टू इलेक्शंस, इलेक्शंस भी हैं साथ में, तो अभी अंतिम चरण का, अंतिम चरण की वोटिंग भी होनी है और 23 मई को रिजल्ट्स भी आने हैं, तो किसकी गवर्नमेंट बनेगी, कौन प्रधानमंत्री बनेगा, इन सब पे बड़े-बड़े ब्रोकर्स की निगाहें लगी हैं, लगी हुई हैं, ख़रीदारों की निगाहें लगी हुई हैं, बायर्स, फ्रेश बायर्स खड़ा है पैसा लेके। बहुत लोग घबरा घबरा के पैनिक में जो रिटेल्स ख़रीदार थे उन्होंने बेच पाच दिया अपना माल। कुछ लोग बने हुए पेशेंस के साथ, तो समझना बहुत ज़रूरी, जो लोग बने हैं वो बने रहें, लेकिन जो लोग नया इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अभी फ़िलहाल यस बैंक में ना करें, क्योंकि अभी कुछ भी हो सकता है। इसने अपना वो लेवल तोड़ दिया है, तो अभी हो सकता है एक सौ पच्चीस रुपये के आसपास, सौ रुपये तक भी जा सकता है, तो कुछ भी नहीं कहा जा सकता। तो ये तो हमने उम्मीद ही नहीं की थी कि इतने इतना नीचे टूट जाएगा। तो सेंसेक्स अभी करेक्शन कितना कर सकता है, क्या इसमें भयानक गिरावट आ सकती है, कुछ सेंसेक्स मार्केट में, शेयर बाज़ार में कोई क्लियर नहीं बता पाएगा, कोई दिग्गज नहीं बता पाएगा। एक अनुमान के तहत, एक स्ट्रेटजी के तहत हम लोग यही प्लान कर सकते हैं कि येस बैंक में फ़िलहाल जो लोग ऊपर के लेवल पे हैं, खरीद चुके हैं, वो बने रहें।
हाँ, ये हो सकता है कि अगर उनमें, अगर वो एसआईपी कर रहे थे तो कुछ थोड़ा-थोड़ा हर गिरावट पे लेते जाएँ तो थोड़ा एक एवरेज होता जाएगा, तो बड़ी राहत होगी। और एक समय के बाद जब तेईस के बाद कुछ एक क्लियर विज़न मिलेगा कि हमारे पूरे देश को कि चार पाँच सालों के लिए क्या कोई स्टेबल गवर्नमेंट मिल रही है, उस समय के लिए जब ऐसा होगा तो कुछ रैलियां आएंगी। चूँकि बैंक क्या है कि हर इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ है, तो ऐसा नहीं कि बैंक चलेंगी ही नहीं, बैंक अच्छा रिटर्न देंगी बजाय और सेक्टर्स से। तो बैंक सेक्टर्स में लगाने में, वो भी येस बैंक जैसे स्टॉक में अभी इसका पूरा दिन चल रहा है। मैंने लेकिन मैनेजमेंट जिस हिसाब से रवनीत गिल साहब ने इसमें टेक ओवर किया इन्होंने, मुझे लगता है कि आने वाले समय में इसको खड़ा कर देंगे और इनकी बैलेंस शीट, इनकी जो बैड लोन्स हैं उन सब के वो सब ख़त्म कर देंगे और अच्छे से इसको नए रूप में अवतार में फॉर्म करेंगे। दोस्तों बस यही कहना था कि आज भयानक इसमें गिरावट हुई तो मुझे लगा कि एक वीडियो बनाना चाहिए कि रीज़न क्या हो सकते हैं, तो कई रीज़न हैं, है ना। Thanks for watching this video.